हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज हम बनाने जा रहे हैं dahi wala aloo. चलो तो देख लेते हैं दही वाले आलू बनाने के लिए हमें क्या क्या सामग्रियां लगेंगी। मैंने यहाँ पे आलू बॉईल करके चॉप करके लिए हैं। यहाँ पे मैंने अदरक लिया है एक चम्मच रफली चॉप करके। एक छोटी कटोरी मैंने यहाँ पे दही लिया है। एक चम्मच लूँगी मैं जीरा। नमक लेंगे स्वाद अनुसार। आधा चम्मच शक्कर लेंगे और दो से तीन चम्मच हम सिंगदाने का पाउडर लेंगे और दो मिर्ची मैंने चॉप करके ली है। तो चलिए पहले तड़का रेडी कर लेते हैं। मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैंने दो से तीन चम्मच तेल लिया है। तेल जैसे ही थोड़ा गर्म हो जाएगा हम उसमें डालेंगे जीरा। आप इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप हर एक स्टेप्स अच्छे से देख पाएँ और जब आप अपने घर में बनाएं तो आप एग्जैक्ट ऐसा ही बना पाएँ। अगर आप गाय गाय में और जल्दबाजी में देखेंगे तो कुछ ना कुछ ज़रूर मिक्स कर सकते हैं आप। यहाँ पे मैंने हरी मिर्च ली है और अदरक ली है, इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप उपवास में कुछ और भी ट्राई करना चाहते हैं, कुछ स्वीट ट्राई करना चाहते हैं तो मैंने नारियल पाक और सिंग पाक भी बनाया है, जो आपको आई बटन पे मैं इसके लिंक शेयर कर दूंगी, आप वहां पे ज़रूर जाके देख सकते हैं। वो भी बहुत अच्छे और टेस्टी बनते हैं। अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने आलू बॉईल करके चॉप करके लिए हैं, वो आलू हम अब इसमें डाल देंगे। आलू डाल के इसे मिक्स कर लेंगे ताकि ऑयल के साथ आलू अच्छे से मिक्स हो जाए और वो थोड़े क्रिस्पी हो जाएं, अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो हम जब सब्जी बनाएंगे सब्जी भी बहुत टेस्टी बनेगी। आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। आप हमारे चैनल को शेयर करेंगे, हमारे रेसिपी को शेयर करेंगे तो जिसे नहीं आता होगा वो भी इसे देख के सीख सकता है। इसमें हम नमक लेंगे स्वाद अनुसार और आधे चम्मच शक्कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक शक्कर मेल्ट ना हो जाए, इसे तब तक उसे चलाते रहना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसे।
रोज़ रात नौ बजे मैं cook factory पे एक नया वीडियो अपलोड करती हूँ, तो आप उसे देखना बिल्कुल ना भूलें। आप देख सकते हैं एकदम मिक्स हो चुका है, शक्कर भी आपको एकदम मेल्ट हो गई है। अब अब हमें इसमें सिंगदाने का पाउडर डालना है, जो मैंने पीस के रखा था। मैंने ऐसे ही पीस के रखा है सिंगदाने का पाउडर। आपको चाहिए तो आप रोस्ट करके भी ले सकते हैं। इसमें दो से तीन चम्मच मैं सिंग का पाउडर लूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप अगर सूखी सब्जी खानी हो तो आप इस स्टेज पे इसे मिक्स करके दो मिनट ढक के रख सकते हैं। उसके बाद आप इसे ऐसे सूखी सब्जी भी आलू की बना के खा सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। अब ये स्टेज पे हम इसे दो से तीन मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो हमने सिंगदाने डाले हैं वो अच्छे से रोस्ट हो जाएं, उसमें भी कच्चापन ना रहे, इसलिए हम उसे दो से तीन मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत झटपट बन जाती है ये सब्जी। अब हम इसे दही डाल देंगे। अभी दही डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसे अच्छे से चला लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो दही के साथ एकदम ही मिक्स हो जाए। मैंने दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं लिया है, आपको चाहिए तो आप खट्टा दही भी यूज़ कर सकते हैं, मगर मैं इस सब्जी में खट्टा दही नहीं प्रेफर करती हूँ, खट्टापन नहीं प्रेफर करती हूँ, इसलिए मैंने फीका दही लिया है। आपको चाहिए तो आप खट्टा दही भी यूज़ कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं जो दही है उसमें बॉयल आ रहा है। इसे ढक के हम दो से तीन मिनट ऐसे ही इसे पकाएंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्जी एकदम पक चुकी है, दही एकदम कुक हो चुका है, हमारी सब्जी एकदम रेडी है। आप इसे पराठे के साथ या पूरी के साथ सर्व कर सकते हैं।